नमस्कार दोस्तों, कोलकाता नाइट राइडर्स और मुंबई इंडियंस आईपीएल का Match Number 60 खेलने वाली है ईडन गार्डन कोलकाता पे। और दोस्तों ये मैच अगर आप लोग Mega Grand League के लिए खेल रहे हो तो काफी इंपॉर्टेंट मैच हो सकता है। कौन-कौन से प्लेयर इस मैच में इंपॉर्टेंट रहेंगे, सबसे पहले उसे देखते हैं, सेक्शन वाइज देखेंगे। सबसे पहले यहां पर आप लोगों के साथ डिस्कस करना चाहता हूं लो सिलेक्शन परसेंटेज प्लेयर में से कौन से प्लेयर इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। अगर आप लोग देखोगे यहां पर आप लोगों को काफी सारे प्लेयर्स दिख रहे हैं जिन्हें लोगों ने अपने टीम पर पिक नहीं किया है, जो कि यहां पर गेम चेंजर प्लेयर बन सकते हैं। अगर आप लोग देखोगे अंगकृष रघुवंशी काफी इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा इस मैच में, ध्यान रखिएगा काफी इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा। लास्ट मैच में अच्छा नॉक खेल रहा था, उसके बाद कंप्लीट नहीं कर पाया इनिंग्स को, दो अच्छे इंपैक्टफुल पारी इसने खेली थी। नमन धीर की अगर मैं बात करूं तो लास्ट मैच में ये कंप्लीट फ्लॉप रहा था, ठीक है, बट इस बात को ध्यान रखिएगा ये भी एक हाई पोटेंशियल प्लेयर है जो कि इस मैच पे अच्छा कर सकता है। स्पेशली अंगकृष रघुवंशी और नमन धीर, ये जो दो प्लेयर दिख रहे हैं दोस्तों आप लोगों को, इन दो प्लेयर में से आप लोग कंफर्म 100% अपने Mega Grand League के टीम पर एक प्लेयर को पक्का लेकर चलिएगा। वो प्लेयर दोस्तों यहां पर गेम चेंजर प्लेयर बन सकता है। बाकी दोस्तों यहां पर आप लोगों को रिंकू सिंह, वेंकटेश अय्यर और टिम डेविड भी दिखेंगे। बाकी एक प्लेयर तो आप लोग अंगकृष रघुवंशी और नमन धीर में से लेकर चलना है, इन दोनों में से एक प्लेयर यहां पर 50 प्लस रन भी कर कर जाएगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। लेकिन यहां पर अगर आप लोग देखोगे रिंकू सिंह, वेंकटेश अय्यर और टिम डेविड जो कि टीम पर एज अ फिनिशर खेलेंगे, इस बात को ध्यान रखिएगा। क्लियर? तो हो भी सकता है यहां पर अच्छे चांसेस हैं कि इन तीनों में से भी एक प्लेयर आप लोगों को Mega Grand League पे अच्छा परफॉर्म करता हुआ दिख जाए। तो एक प्लेयर अंगकृष रघुवंशी और नमन धीर में से लेना है, दूसरा player as a finisher player लेना है। अब फिनिशर प्लेयर से मेरा मतलब क्या होता है, जो भी टीम यहां पर फर्स्ट इनिंग्स में बैटिंग करने आएगी उस टीम के प्लेयर्स को आप लोगों ने पिक करना है। मतलब केकेआर की टीम आती है तो आप लोग रिंकू सिंह और वेंकटेश अय्यर में से किसी एक को पिक कर सकते हो। मुंबई इंडियंस की टीम अगर खेलने आती है फर्स्ट इनिंग्स पे तो आप लोग यहां पर टिम डेविड को पिक कर सकते हो। तो वो player as a finisher player मैं उसे करूंगा। क्यों? क्योंकि फर्स्ट इनिंग्स पे एकदम सत्रहवें ओवर पे भी जो प्लेयर आता है ना दोस्तों, उसके पास भी अपॉर्चुनिटी होती है आके गेम चेंज कर देने की। बाकी रमनदीप सिंह शायद उतने इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे, बट ये फील्डर बहुत ही जबरदस्त है, इस बात को ध्यान रखिएगा। बाकी वैभव अरोरा है, नुवान तुषारा हो गया दोस्तों, ये फिर से इस मैच पे अगेन एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है, इस प्लेयर को भी आप लोगों ने ध्यान रखना है। और बात करूं यहां पर दोस्तों कंबोज की ना, तो इन्होंने भी लास्ट मैच पे अच्छा परफॉर्म किया था, इस बात को ध्यान रखिएगा दोस्तों। अंशुल कंबोज ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर बन सकता है। मतलब ये नुवान तुषारा और अंकुश कंबोज में से एक प्लेयर पिक करके चलना है।
यहां पर अंगकृष रघुवंशी और नमन धीर में से आप लोगों ने एक प्लेयर को पिक करना है और एज अ फिनिशर जो भी टीम पहले बैटिंग करने आती है उसमें से एक प्लेयर को पिक करके आप लोग इजीली यहां पर आप लोग तीन प्लेयर को पिक कर सकते हो। केकेआर की टीम फर्स्ट इनिंग्स पे बॉलिंग करने आती है तो वैभव अरोरा भी आप लोगों के लिए एक ऑप्शनल प्लेयर रहेंगे। मतलब यहां से जो कि एक लो सिलेक्शन परसेंटेज प्लेयर रहते हैं, यहां पर आप लोग तीन प्लेयर या चार प्लेयर इन प्लेयर में से पिक करके अपने लिए Mega Grand League की एक बेहतरीन टीम बना सकते हो। बाकी वीडियो को आप लोगों ने शुरू से लेकर एंड तक देखना है ताकि इनमें से एग्जैक्टली किस प्लेयर को आप लोगों ने पिक करना है। वीडियो को अगर एंड तक देखोगे ना तो काफी प्लेयर आप लोग एज अ फिक्स प्लेयर अपने टीम पर पिक कर पाओगे और Mega Grand League के लिए एक जबरदस्त टीम आप लोग बना पाओगे। तो आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है वीडियो को पूरे एंड तक देखकर जाइएगा, तभी एक परफेक्ट कॉम्बिनेशंस आप लोग बना सकते हो। बाकी दोस्तों आप सभी लोगों का प्यार हर वीडियो पे मिल रहा है, लेकिन हम लोग ना अपने लाइक टारगेट को अचीव नहीं कर पा रहे हैं। सब्सक्राइब करना तो अब आप सभी लोगों ने छोड़ ही दिया है। आप सभी लोगों से, नए भाइयों से रिक्वेस्ट है, स्पेशली जो वीडियो को देखने आ रहे हैं और जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, दोस्तों चैनल को पक्का से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आईपीएल के बाद वर्ल्ड कप भी आने वाला है तो एक भी वीडियो आप लोगों को मिस नहीं होना चाहिए, because पूरे फैंटेसी पे ना हमारा ही एक चैनल है जो कि फोकस करता है आप लोगों को Mega Grand League पे। बाकी सभी लोग आएंगे स्टार्ट्स पर के एक हेड टू हेड की टीम बनाने आप लोगों को सिखाएंगे, उससे कोई फायदा नहीं है। देखो Mega Grand League तभी जीता जाता है जब रिस्क लिया जाता है। कैसे कैलकुलेटिव रिस्क लेना है, किन प्लेयर्स पे आप लोगों ने रिस्क लेना है, हर मैच में एक दो प्लेयर्स की वजह से Mega Grand League मिस हो रहा है। कोई नहीं दोस्तों, मेहनत करते रहो, Mega Grand League पक्का से लगेगा। और हाँ, वीडियो को लाइक पक्का से कर दीजिएगा। इस वीडियो का लाइक टारगेट हम लोग रखते हैं पंद्रह हजार लाइक, और सभी भाइयों से रिक्वेस्ट है लाइक करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, because मैं चाहता हूं कि इसी वर्ल्ड कप पे छह लाख सब्सक्राइबर्स हमारे भी पूरे हो जाए और हमारी फैमिली भी काफी बड़ी हो जाए। तो आप सभी लोगों का सपोर्ट रहेगा तो ये टारगेट बहुत जल्दी अचीव हो जाएगा। बाकी अब देखते हैं दोस्तों कुछ लॉस मेकर्स प्लेयर्स, मतलब ये ऐसे प्लेयर्स है ना जिन्हें हर कोई अपने टीम पर लेकर चल रहा है, लेकिन इन प्लेयर्स में से भी काफी प्लेयर्स दोस्तों फ्लॉप हो सकते हैं। अगर आप लोग देखोगे तो मुंबई इंडियंस के टीम पे स्पेशली टॉप ऑर्डर को काफी फोकस दिया जाता है। सिर्फ एक प्लेयर नहीं है टॉप ऑर्डर में, कौन? रोहित शर्मा। रोहित शर्मा लास्ट मैच तक हाई सिलेक्शन पे था, अभी के टाइम पे रोहित शर्मा को लोग अब ड्रॉप करने लग गए, इस बात को ध्यान रखिएगा। अगर रोहित शर्मा भी आ जाए ना तो पूरा ही मुंबई इंडियंस का लगभग लगभग टॉप ऑर्डर ऊपर आ जाता है। वैसा तो बात है नहीं, परफॉर्म कौन सी टीम कर रही है? केकेआर की टीम कर रही है। केकेआर की टीम टेबल टॉप पर है, मुंबई इंडियंस काफी नीचे है, तो परफॉर्म कौन करेगा? केकेआर के प्लेयर्स भी दोस्तों यहां पर परफॉर्म करेंगे। ऐसा नहीं होगा कि वन साइडेड आप लोगों को मुंबई इंडियंस की टीम ही दिखेगी, तो इन प्लेयर्स में से कुछ प्लेयर्स ड्रॉप होंगे। अभी स्टैट्स के साथ बता दूंगा इन प्लेयर्स में से आप लोगों ने किस प्लेयर को ड्रॉप करके चलना है। बाकी बहुत लोगों के मन पे डाउट होगा, क्या इस मैच पे भी सुनील नारायण को कैप्टन वाइस कैप्टन करना है? बाकी जसप्रीत बुमराह का फॉर्म अच्छा है, लेकिन इस मैच पे वरुण चक्रवर्ती को आप लोग ब्लाइंड ड्रॉप कर सकते हो। एक प्रेडिक्शन यहीं पर आप लोगों को देता हूं, हाई सिलेक्शन परसेंटेज प्लेयर पे वरुण चक्रवर्ती इजीली इस मैच में आप लोग ड्रॉप करके चल सकते हो। रीजन क्या है वरुण चक्रवर्ती को ड्रॉप करने का, वो भी आप लोगों को एक्सप्लेन कर दूंगा। और यहां पर किन प्लेयर्स को आप लोगों ने पिक करना है, किन प्लेयर्स को ड्रॉप करना है, स्टैट्स के साथ जस्टिफाई करके आप लोगों को बताऊंगा। रीजन के साथ आप लोग समझ जाओगे कि हाँ इस प्लेयर को हम लोग ड्रॉप करके चल सकते हैं। बाकी ध्यान रखिएगा दोस्तों, गेम चेंजर पे बैटिंग सेक्शन पे अब दो इंपॉर्टेंट प्लेयर आप लोगों को दिख रहे होंगे। ये दोनों प्लेयर लास्ट मैच तक कहां पर थे? ये दोनों प्लेयर लास्ट मैच तक हाई सिलेक्शन परसेंटेज प्लेयर पे थे, बट अब ये आ गए एकदम सही जगह। कहां आ चुके हैं? गेम चेंजर में। तो इन दोनों में से एक प्लेयर की एक जबरदस्त बड़ी पारी, मतलब यहां तक कि सीवीसी वाली पारी भी इस मैच पे आप लोगों को आते हुए दिख सकती है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, रोहित शर्मा और श्रेयस अय्यर में से कोई भी एक प्लेयर यहां पर बड़ी पारी खेलता हुआ दिख सकता है। बाकी अगर आप लोग देखोगे हर्षित राणा अच्छी बॉलिंग कर रहा है, मिचेल स्टार्क फ्लॉप चल रहा है, हो सकता है इस मैच में अच्छी बॉलिंग करे। पीयूष चावला ने लास्ट मैच में अच्छी बॉलिंग की थी, इसीलिए लो सिलेक्शन से ये हाई सिलेक्शन पे आ गया था, बट इस वेन्यू पे कैसा परफॉर्म करेगा, यहां पर विकेट निकालेगा कि नहीं केकेआर के अगेंस्ट, वो सारे डाउट्स ना स्टैट्स को देखने के बाद आप लोगों के सारे क्लियर हो जाने वाले हैं। बाकी आप सभी लोगों ने अब क्या काम करना है, अपने हाथों को बांध लो, पहले वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और अपने हाथों को ना बांध के बैठ जाओ। और 15 मिनट का ये वीडियो रहेगा, पूरा एंड तक सुन के जाइएगा, आप लोग अपने लिए एक परफेक्ट टीम बना के ही जाओगे। बाकी दोनों टीमों की प्लेइंग 11 क्या रह सकती है उस बात को देख लो, उससे पहले वेन्यू को देख लेते हैं। दोस्तों ईडन गार्डन कोलकाता पे यह मैच होने वाला है। हाई स्कोरिंग वेन्यू रहता है। लास्ट के तीन चार मैच जो खेले गए थे उसमें से तीन मैच पे 200 प्लस स्कोर दोनों इनिंग्स में बना था, लेकिन लास्ट का मैच थोड़ा सा लो स्कोरिंग मैच रहा था जिसपे दिल्ली कैपिटल ने 153 बनाए थे 9 विकेट के नुकसान पे और केकेआर की टीम ने 3 विकेट के नुकसान पे उस रन को चेस कर दिया था। लेकिन ध्यान रखिएगा दोस्तों, यहां पर आप लोगों को हाई स्कोरिंग मैच दोबारा से दिखेगा।
क्लियर? बाकी एक और इंपॉर्टेंट बात, यहां पर ना सेकेंड इनिंग्स पे स्पिनर को थोड़े से विकेट्स मिलते हैं, यहां पर देखो। क्लियर? लास्ट मैच में तो दिल्ली कैपिटल्स की टीम तो वैसे ही कोलैप्स हो रही थी, तो चार विकेट उनके निकल गए थे, वरना हाई स्कोरिंग वेन्यू है, सेकेंड इनिंग्स पे स्पिन को विकेट मिल जाते हैं। प्लेइंग इलेवन देखते हैं अब। केकेआर के प्लेइंग इलेवन पे फिल सॉल्ट और सुनील नारायण ओपन करते हैं, फिर अंगकृष रघुवंशी, उसके बाद श्रेयस अय्यर, फिर वेंकटेश अय्यर, फिर रिंकू सिंह, उसके बाद एंड्रे रसल, फिर रमनदीप सिंह, फिर मिचेल स्टार्क, हर्षित राणा, वरुण चक्रवर्ती और वैभव अरोरा आप लोगों को खेलते हुए दिखेंगे। मुंबई इंडियंस के प्लेइंग इलेवन लास्ट मैच पे काफी अनएक्सपेक्टेड सी ही थी। ईशान किशन और रोहित शर्मा ओपन करते हैं, नमन धीर फर्स्ट डाउन पोजीशन पे आते हैं, फिर सूर्य कुमार यादव आते हैं, फिर तिलक वर्मा आते हैं, फिर हार्दिक पांड्या आते हैं, उसके बाद टिम डेविड आते हैं, फिर अंशुल कंबोज खेले थे, उसके बाद पीयूष चावला, जसप्रीत बुमराह और नुवान तुषारा आप लोगों को खेलते हुए दिखे थे। ये मुंबई इंडियंस की प्लेइंग इलेवन थी लास्ट मैच की। बाकी दोस्तों अगर अभी तक आप लोगों ने Telegram ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन पे जाकर Telegram ग्रुप को भी पक्का से ज्वाइन कर लीजिएगा। बाकी दोस्तों माई इलेवन सर्कल ऐप पर आप सभी लोगों के लिए एक बहुत ही जबरदस्त ऑफर है। ऑफर क्या है, यहां पर ना आप लोग सिर्फ पांच रुपए में, ध्यान से सुनिएगा, आप लोग पांच रुपए में फोर्टी नाइन रुपीज वाला जो मेगा ग्रैंड लीग कॉन्टेस्ट होता है ना, जिसपे फर्स्ट प्राइज 1.5 करोड़ प्लस महिंद्रा थार रहती है, उस वाले कॉन्टेस्ट पे आप लोग सिर्फ पांच रुपए में पांच टीम बना सकते हो, पांच टीम बना सकते हो। वैसे आप लोगों को कितना पे करना पड़ता है पांच टीम के लिए? पांच टीम के लिए आप लोगों को पे करना पड़ता है टू हंड्रेड फोर्टी फाइव रुपीज, ठीक है ना। बट आप लोग यहां पर सिर्फ पांच रुपए में, मतलब दो सौ चालीस रुपए कम पड़ेंगे आप लोगों के। कैसे? अगर आप लोग मेरे दिए गए डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन पे जो लिंक है उस लिंक को क्लिक करके माई इलेवन सर्कल ऐप को डाउनलोड करोगे। लेकिन ये सिर्फ न्यू यूजर के लिए है, समझ रहे हो ना। ये ऑफर किसके लिए है? न्यू यूजर के लिए है। तो ओल्ड यूजर जिन्होंने पहले से ही डाउनलोड कर रखा है उनके लिए ये यूजर, ये ऑफर नहीं है। हाँ, अगर आप लोग किसी दूसरे मोबाइल पे ये ऐप को डाउनलोड कर देते हो, जो लिंक मैंने दिया है उस लिंक के थ्रू, तो आपके लिए भी ये ऑफर वैलिड रहेगा, ठीक है ना। नए नंबर पे, नए ईमेल आईडी से, नए मोबाइल पे अगर आप लोग लॉगिन करोगे मेरे दिए गए लिंक से, तो ये ऑफर आप लोगों के लिए भी वैलिड है। क्लियर है? तो सभी लोग पार्टिसिपेट पक्का से कीजिएगा। पांच रुपए में तो यार रिस्क ले ही सकते हैं। क्रिक 23 इस कोड को यूज कर लीजिएगा वॉलेट में मनी ऐड करते वक्त। सौ रुपए भी डालोगे एक सौ बीस रुपए आएंगे, हजार डालोगे बारह सौ रुपए आएंगे। और ये रियल मनी होगा, जो बारह सौ होगा ना उस पर बोनस वाला कंपोनेंट नहीं होगा, बोनस अलग से मिलेगा पंद्रह सौ रुपए का। और हर दिन नया, हर दिन बड़ा कॉन्टेस्ट तो चल ही रहा है, जिसपे कि आप लोगों को तीन करोड़ रुपए तक का प्राइज मनी मिलने वाला है। तो सभी लोगों से रिक्वेस्ट है नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन से माई इलेवन सर्कल ऐप को पक्का से डाउनलोड कर लीजिएगा।
फिल सॉल्ट की अगर मैं बात करूं, केकेआर की टीम के विकेट कीपर 48, 75, 68, 5, 32, जबरदस्त फॉर्म रहा है दोस्तों। वेन्यू पे छह मैच खेल चुके हैं, पैंसठ का एवरेज है, 89 नॉट आउट इनका बेस्ट स्कोर है, 50 चार बार बना चुके हैं, इस बात को ध्यान रखेगा। क्लियर, जबरदस्त परफॉर्म करते हैं। बट इस मैच पे फिल सॉल्ट शायद उतना अच्छा परफॉर्म ना करे, मतलब रन नहीं आएंगे फिल सॉल्ट के, इतनी बात मैं बता देता हूं। फिल सॉल्ट क्योंकि लास्ट के पांच मैच से सिर्फ एक मैच पे फ्लॉप रहा है और वेन्यू पे छह मैच पे पचास चार बार कर चुका है, ठीक है ना। तो ये क्या हो रहा है ना, इसके जो स्टाइल है उससे ऊपर ही जा रहा है, जनरली रन नहीं बनाता फिल सॉल्ट, जल्दी ही आउट होता है। इस मैच में अंडर थर्टी तो चला जाएगा, ये तो कंफर्म्ड है, अंडर थर्टी ही जाएगा फिल सॉल्ट, इस बात को आप सभी लोग नोट डाउन करके रखेगा। क्यों? क्योंकि मुंबई इंडियंस की जो बॉलिंग लाइनअप है ना वो भी अच्छी है। स्टार्टिंग पे जसप्रीत बुमराह हो गए, हार्दिक पांड्या हो गए, कंबोज हो गए, अंशुल कंबोज, ये बॉलिंग करने आएंगे, नुवान तुषारा आएगा, तो मुझे लगता है कि उनके सामने फिल सॉल्ट थोड़ा सा स्ट्रगल कर सकता है, इस बात को ध्यान रखेगा। क्लियर, अंडर थर्टी पे जाएगा, इस बात को ध्यान रखेगा। लेकिन क्योंकि विकेट कीपर करता है तो पॉइंट्स दे देगा, इस बात को ध्यान रखेगा। अगर 25-26 रन तक भी पहुंच गया ना, क्लियर, और फिर विकेट कीपिंग पे दो चार कैचेस मिल गए तो फिर अंदर घुस जाता है परफेक्ट प्लेइंग इलेवन का, तो इस बात को ध्यान रखेगा। मेजर इंपैक्ट अगर ये सोच रहे होंगे कि सीवीसी कर दूं Mega Grand League पे, तो वो मत कीजिएगा, ठीक है ना। बट इस तरह से टीम पर एंटर तो हो सकता है 20-22 रन बनाकर भी, बट एक बड़ी इनिंग्स की एक्सपेक्टेशन कम है, इस बात को ध्यान रखेगा। ईशान किशन जीरो बीस बत्तीस तेरह नौ फ्लॉप ही चल रहे हैं। हेड टू हेड ग्यारह मैच में सत्ताईस का इनका एवरेज है, बाकी वेन्यू पे दो मैच में तैंतीस का इनका एवरेज है। ओवरऑल आईपीएल में 28 के एवरेज से खेल रहे हैं, लेकिन लास्ट के पांच मैच पे अगर 28 के एवरेज से कोई प्लेयर खेलता है तो पांच मैच में कितने रन होने चाहिए? 140 रन होने चाहिए। ईशान किशन के कितने रन हो रहे हैं? बावन, बावन, पैंसठ, पैंसठ और नौ, चौहत्तर रन हो रहे हैं। लैग कितने से हो रहा है? यहां पर देखोगे 66 रन से लैग हो रहा है, लैग हो रहा है ना 66 रन से। तो अब ये लैग कवर अप आएगा, ईशान किशन के रन बनेंगे इस मैच पे। कितने रन बनेंगे ईशान किशन के इस मैच पे? 40 प्लस रन बनने चाहिए, मतलब एटलीस्ट कम से कम, ठीक है। तो ईशान ईशान किशन तो बैटिंग से पॉइंट आप लोगों को देगा ही देगा, विकेट कीपिंग के पॉइंट्स तो मिलेंगे ही मिलेंगे। फिल सॉल्ट अभी के टाइम पे डाउटफुल है, थोड़ा कम ही रन बनाएगा, इस बात को ध्यान रखेगा। क्लियर है ये वाला सेक्शन, काफी सिंपल सा सेक्शन है। बैटिंग वाले सेक्शन पे चलते हैं। बैटिंग वाले सेक्शन पे जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था कि दो इंपॉर्टेंट प्लेयर है, एक तो रोहित शर्मा और श्रेयस अय्यर, दोनों के साइड से देखेंगे तो। बाकी यहां पर एक और इंपॉर्टेंट प्लेयर मैंने आप लोगों को बताया था, अगर मैं वर्टिकल यहां पर देखो, अंगकृष रघुवंशी और नमन धीर, क्यों ये इंपॉर्टेंट है अब इस बात को समझो।
ठीक है, पहले स्टार्ट्स देख लेते हैं, फिर मैं आप लोगों को लॉजिकली बताऊंगा कैसे आप लोगों ने पिक करना है। अंगकृष रघुवंशी तीन बैटिंग नहीं बैटिंग नहीं तेरह बत्तीस, बाकी वेन्यू पे पांच में तेरह का एवरेज है, हेड टू हेड एक मैच पे तेरह रन बनाए, आईपीएल पे दस मैच पे तेईस का एवरेज है। श्रेयस अय्यर पचास अट्ठाईस तैंतीस छह तेईस, बाकी एक सौ बारह मैच पे बत्तीस का एवरेज है, वेन्यू पे ग्यारह मैच पे अट्ठाईस का एवरेज है, हेड टू हेड सत्रह मैच पे सत्ताईस का एवरेज है। वेंकटेश अय्यर सोलह थर्टी नाइन छब्बीस सत्तर एक, रिंकू सिंह, बाकी हेड टू हेड रिकॉर्ड बहुत जानदार है, इस बात को ध्यान रखिएगा। वेंकटेश अय्यर ना जब भी मुंबई इंडियंस के अगेंस्ट खेले थे रन बनाते हैं, पचास पांच इनिंग्स पे पचास तीन बार और एक बार सेंचुरी बना चुके हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा। लास्ट मैच भी जब वेंकटेश अय्यर खेले थे तो यहां पर इन्होंने सत्तर रन की पारी खेली थी, क्लियर, इस बात को ध्यान रखिएगा। रिंकू सिंह चौबीस पांच ग्यारह नौ सोलह, बाकी वेन्यू पे अठारह मैच में थर्टी नाइन का एवरेज है, बाकी हेड टू हेड छह मैच पे चौदह का इनका एवरेज है। अब यहां पर देखो श्रेयस अय्यर तो इंपॉर्टेंट रहेगा ही रहेगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। मतलब आप लोग श्रेयस अय्यर और रोहित शर्मा में से एक कंटेंडर इस मैच में वीसी का भी रहेगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। बाकी अगर केकेआर की टीम फर्स्ट इनिंग्स में बैटिंग करने आती है तो मैंने आप लोगों को फिनिशर प्लेयर पे कौन बताया था, वेंकटेश अय्यर और रिंकू सिंह भी इंपॉर्टेंट रह सकते हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा, क्लियर। अगर केकेआर की टीम फर्स्ट इनिंग्स में बैटिंग करने आती है तो ये एज अ फिनिशर खेलेंगे तो यहां पर इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। बाकी अंगकृष रघुवंशी और नमन धीर दोनों कौन से पोजीशन पे खेलने आते हैं, दोनों फर्स्ट डाउन पोजीशन पे खेलने आते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट पोजीशन होता है दोस्तों फर्स्ट डाउन पोजीशन, इसीलिए दोनों में से एक का चलना भी हंड्रेड परसेंट तय है। और दोनों क्या है, खास बात है, लो सिलेक्शन पे, तो हंड्रेड परसेंट वहां पर भी एक प्लेयर हम लोगों को मिल रहा है, क्लियर है ना। ऐसे आप लोगों को प्लेयर को पिक करना आना चाहिए, तभी आप लोग टीम बना पाओगे। बाकी यहां पर देखो रोहित शर्मा छह आठ चार ग्यारह चार, बाकी वेन्यू पे देखो चालीस का एवरेज है, हेड टू हेड भी चालीस का एवरेज है, क्लियर। ओवरऑल उनतीस का एवरेज है और बहुत ज्यादा डिप हो चुका है, तो इसके भी रन आने के अच्छे चांस दिख रहे हैं। अच्छा, एक्सपेक्टेशन की अगर मैं बात करूं तो हो सकता है कि इस मैच में रोहित शर्मा और श्रेयस अय्यर दोनों ही अच्छा कर जाए, इस बात को भी ध्यान रखेगा। दोनों के दोनों फ्लॉप नहीं होंगे, दोनों के दोनों अच्छा कर सकते हैं और दोनों में से एक के अच्छा करना तो हंड्रेड परसेंट है, बट दोनों के दोनों भी परफॉर्म कर सकते हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा। बाकी नमन धीर और अंगकृष रघुवंशी के बारे में मैंने आप लोगों को बता दिया है। सूर्य कुमार यादव दस छब्बीस दस छप्पन एक सौ दो, अगर रोहित शर्मा चलते हैं, ध्यान रखिएगा, रोहित शर्मा चलते हैं तो सूर्य कुमार यादव नहीं चलेंगे, इस बात को भी ध्यान रखिएगा, क्लियर। ध्यान से सुनिएगा क्या बोला मैंने, अगर रोहित शर्मा टीम पर है ना तो सूर्य कुमार यादव को ड्रॉप किया जा सकता है, और अगर रोहित शर्मा टीम पर नहीं है तो फिर सूर्य कुमार यादव इंपॉर्टेंट हो जाएगा, इस बात को ध्यान रखिएगा।
क्लियर? अच्छा, तिलक वर्मा पैंसठ, तिरसठ, सात, चार, सैंतीस। बाकी हेड टू हेड देखोगे तो 11 मैच में 43 का एवरेज है सूर्य कुमार यादव का, लास्ट के दो मैच से अच्छा परफॉर्म कर कर आ रहे हैं। तिलक वर्मा को देखोगे तो कंसिस्टेंसी के साथ खेलते हैं, पैंसठ, तिरसठ, सात, चार, सैंतीस। टिम डेविड को देखोगे तो तीन, सैंतीस, पैंतीस, चौबीस, बैटिंग नहीं। और टिम डेविड भी एज अ फिनिशर मैंने बताया है कि इंपॉर्टेंट रहेगा इस मैच पे, ध्यान रखिएगा, क्योंकि लो सिलेक्शन पे अगर मुंबई इंडियंस की टीम भी फर्स्ट इनिंग्स में बैटिंग करने आ जाती है तो ये फिनिशर खेलेगा, वहां पर इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है। क्लियर है आप लोगों को बैटिंग वाला सेक्शन कैसे आप लोगों ने किस प्लेयर को पिक करना है और किस प्लेयर को ड्रॉप करना है। ऑलराउंडर वाला सेक्शन सिंपल सा सेक्शन है, सीधा सीधा आप लोगों को बता देता हूं। हार्दिक पांड्या अपने पूरे चार ओवर डालेगा, हर मैच में विकेट्स लगभग निकाल ही रहा है, विकेट्स नहीं निकाल रहा है तो रन बना दे रहा है, इसीलिए इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है ना। हार्दिक पांड्या इस मैच में सीवीसी का भी कंटेंडर रहेगा, इस बात को ध्यान रखेगा। सुनील नारायण यहां पे परफॉर्म, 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 पांच, सात, ग्यारह, तेरह, मतलब ये तो परफॉर्म कर ही रहा है, आप लोगों को पता है, ये भी इंपॉर्टेंट पिक है, इसे भी लेकर चलिएगा। एंड्रे रसल सत्ताईस रन तीन विकेट, चौबीस रन विकेट लेस, यहां पर फ्लॉप दो विकेट, फिर दो विकेट, दसवां और बारहवां ओवर, ये कब लेता है विकेट, ध्यान रखिएगा अब इसके ऊपर, इंपॉर्टेंट बात। केकेआर की टीम, ध्यान से सुनो, केकेआर की टीम फर्स्ट इनिंग्स पे अगर बैटिंग करने आ जाती है तो ये बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर रहता है। क्लियर? क्यों? क्योंकि एंड्रे रसल को सेकंड इनिंग्स पे विकेट्स मिलते हैं हमेशा से, और फर्स्ट इनिंग्स पे ये रन बनाता है। अगर केकेआर की टीम चेस करने आ गई, ध्यान दीजिए, केकेआर की टीम अगर चेस करने आ गई तो ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं रहता है। बाकी ये दोनों मस्ट पिक है, और केकेआर की टीम फर्स्ट इनिंग्स पे बैटिंग करने आती है तो एंड्रे रसल भी मस्ट पिक है, मतलब ये तीनों इंपॉर्टेंट प्लेयर है। अच्छा, एक खास बात सुनो, सुनील नारायण को इस मैच में सीवीसी करना है क्या? शायद ना करने की जरूरत पड़े, सीवीसी की जरूरत ना पड़े। क्यों? अब उस बात को समझो। सुनील नारायण को सीवीसी करने की जरूरत इसलिए नहीं पड़ेगी क्योंकि 22 मैच में अगर आप लोग देखोगे सिर्फ 5 के एवरेज से खेला है, वेन्यू पे भी अगर देखोगे अट्ठावन मैच में 17 के एवरेज से खेला है, और अभी के टाइम पे देखोगे ना लास्ट मैच में इसने रन किए, रन करता है फिर एक दो इनिंग्स फ्लॉप जाता है, रन करता है फिर एक दो इनिंग्स फ्लॉप जाता है, इसी पैटर्न पे खेल रहा है ये, ध्यान दीजिएगा। तो शायद सीवीसी की आप लोगों को जरूरत ना पड़े सुनील नारायण को पिक करना होगा, क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों करता है, अपने ओपन भी करेगा, चारों ओवर भी डालेगा, और हाई चांसेस है कि मुंबई इंडियंस के जो स्टार्टिंग के बॉलर्स है ना, जसप्रीत बुमराह हो गया या हार्दिक पांड्या हो गया या कंबोज हो गया, वो आउट कर ही डालेंगे सुनील नारायण को, हाई चांसेस है कि आउट कर देंगे। क्लियर? इसीलिए सीवीसी का कंटेंडर ये नहीं बनेगा।
हार्दिक पांडे ज्यादा इंपॉर्टेंट कंटेंडर बनेगा सीवीसी का सुनील नारायण के मुकाबले में, इस बात को ध्यान रखिएगा। बाकी रमनदीप सिंह चौबीस छह बैटिंग नहीं, दो पच्चीस, लास्ट मैच में इंपैक्ट डाल दिया था क्योंकि लास्ट मैच में एक ही ओवर पे इसने आगे ठोक दिए थे बीस इक्कीस रन, तो इसीलिए मैंने बोला ना फिनिशर्स जो होते हैं ना वो इंपैक्ट डाल देते हैं क्योंकि दो तीन ओवर चाहिए उन्हें बस, दस बारह बॉल पे पैंतीस छत्तीस रन बना दिया तो हो गया गेम चेंज। तो इसलिए फिनिशर पिक करके चलिएगा इस मैच में, स्पेशली ध्यान दीजिएगा। बाकी गिव अवे का क्वेश्चन, हार्दिक पांडे इस मैच में कितना रन बनाएगा? अगर आप लोगों को लगता है चालीस रन बनाएगा और दो विकेट लेगा, अठारह रन देके, तो कमेंट कर दीजिएगा। सही जवाब आप लोगों को एक लाख रुपए तक का कैश अवार्ड विन करा सकता है, तो सभी लोग पक्का से जवाब दीजिएगा कमेंट सेक्शन पे। बॉलिंग वाले सेक्शन को देखते हैं। बॉलिंग वाले सेक्शन पे यहां देखो, हां ध्यान से देखिएगा, मिचेल स्टार्क वेन्यू पे छह मैच में छह विकेट है, हेड टू हेड चार मैच में सात विकेट है, जीरो एक एक चार एक, दूसरा और चौथा ओवर डाला था। हर्षित राणा दूसरा दो विकेट दो विकेट जीरो दो विकेट तीन विकेट, छठा आठवां पंद्रहवां सत्रहवां, ये अच्छी बॉलिंग कर रहा है। वरुण चक्रवर्ती एक विकेट जीरो विकेट तीन दो तीन, लास्ट के तीन मैच में कितने विकेट हो गए इसके? आठ विकेट हो गए। इस मैच में नहीं चलेगा, नौवां चौदहवां सोलह, इस मैच में ड्रॉप कर दीजिएगा वरुण चक्रवर्ती को, क्लियर, उसका हो गया, उसका कोटा पूरा हो रखा है। हर्षित राणा को देखोगे तो ये भी बहुत ज्यादा विकेट्स निकाल चुका है, वैसे देखोगे विकेट्स काफी निकल गए हैं, तो हर्षित राणा को भी ज्यादा विकेट्स नहीं मिलने चाहिए इस हिसाब से तो। इस हिसाब से तो इंपॉर्टेंट मिचेल स्टार्क निकल कर आ रहा है फिर, क्लियर, क्योंकि मिचेल स्टार्क ही लैग कर रहा है, ये सारे आगे चल रहे हैं। सत्रह मैच में बीस विकेट थे ना, तो लास्ट के पांच मैच में ही कितने विकेट है, नौ विकेट इसके हो गए हैं पांच मैच में। इसे देखोगे तो तीन तीन छह आठ नौ विकेट इसके पास है, नौ विकेट इसके पास है, और इसके पास देखोगे तो चार पांच छह सात, ये लैग कर रहा है, क्लियर। तो यहां पर केकेआर की टीम फर्स्ट इनिंग्स में बॉलिंग करने आती है तो उस कंडीशन पे आप लोग हर्षित राणा और मिचेल स्टार्क को ट्राई कर सकते हो। सेकंड इनिंग्स पे आप लोगों को हर्षित राणा को भी पिक करने की जरूरत नहीं है, क्लियर। बाकी वरुण चक्रवर्ती दोनों इनिंग्स पे ड्रॉप रहेगा, हाई सिलेक्शन में से एक प्लेयर इजीली आप लोग ड्रॉप कर सकते हो। अंशुल कंबोज ओवर नंबर दूसरा पांचवा आठवां दसवां डाला था, एक विकेट निकाला था, अच्छी बॉलिंग कर रहा था। पीयूष चावला ओवर नंबर ग्यारह तेरह पंद्रह सत्रह, यहां पे स्पिन को मुझे नहीं लगता इस मैच में विकेट मिलेंगे, वैसे लास्ट मैच में तीन मिल गए ना, अब पीयूष चावला के भी कम चांसेस है। जसप्रीत बुमराह ये मस्ट पिक रहेगा, जसप्रीत बुमराह सीवीसी का भी एक कंटेंडर रहेगा, ध्यान रखिएगा इस बात को। नुवान तुषारा पहला तीसरा अठारहवां बीसवां, ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा, ये दोनों इंपॉर्टेंट रहेंगे। मुंबई की टीम फर्स्ट इनिंग्स में बॉलिंग करने आएगी तो अंशुल कंबोज, जसप्रीत बुमराह, नुवान तुषारा तीनों को पिक करके चलना है, तीनों विकेट्स निकाल देंगे यहां पर, इस बात को ध्यान रखिएगा, क्लियर है। बाकी वैभव अरोरा केकेआर की टीम फर्स्ट इनिंग्स में बॉलिंग करने आई तो एक इंपॉर्टेंट बॉलर बन सकता है। वेन्यू पे पांच मैच में छह विकेट है, एक विकेट एक विकेट दो विकेट जीरो विकेट जीरो विकेट, पहला और तीसरा ओवर। बाकी मुंबई इंडियंस की टीम से लास्ट मैच में कोई इंपैक्ट प्लेयर आया ही नहीं था। बाकी मैचअप्स देख लो एक बार।
जसप्रीत बुमराह ने एक बार सुनील नारायण को, दो बार वेंकटेश अय्यर को, दो बार रिंकू सिंह को और चार बार एंड्रे रसल को आउट कर रखा है। बाकी पीयूष चावला ने एक बार रिंकू सिंह को आउट कर रखा है, हार्दिक पांड्या ने एक बार सुनील नारायण को आउट कर रखा है, मिचेल स्टार्क ने एक बार ईशान किशन और एक बार टिम डेविड को आउट किया है। बाकी सुनील नारायण ने नौ बार रोहित शर्मा को आउट कर रखा है, एंड्रे रसल ने तीन बार सूर्य कुमार यादव को और दो बार हार्दिक पांड्या को आउट कर रखा है। बाकी वैभव अरोरा ने एक बार ईशान किशन को आउट कर रखा है। बाकी अभी के टाइम पे जो टीम है वो कुछ ऐसी है, ध्यान दीजिएगा। Phil Salt, Ishan Kishan, Angkrish Raghuvanshi, Rohit Sharma, Surya Kumar Yadav. Safe side पे जाना है तो अंगकृष के बदले यहां पर आप लोग किसे पिक कर सकते हो, श्रेयस अय्यर को पिक कर सकते हो। बाकी सुनील नारायण, एंड्रे रसल, हार्दिक पांड्या, जसप्रीत बुमराह, नुवान तुषारा और हर्षित राणा है मेरी टीम पे। कैप्टन मैंने दोस्तों हार्दिक पांड्या को दिया है और वाइस कैप्टन मैंने सुनील नारायण को दिया है। और इस टीम को आप लोग हेड टू हेड और थ्री स्पॉट तक यूज कर सकते हो। Mega Grand League के लिए जिस तरह मैंने आप लोगों को कॉम्बिनेशंस बताया है, आप लोगों ने उसी हिसाब से अपने लिए टीम बनाना है। बाकी ऑल द वेरी बेस्ट दोस्तों आप सभी लोगों को इस मैच के लिए। होपफुली आप सभी लोग इस मैच पे Mega Grand League पे रैंक वन पक्का से लेकर आएंगे। धन्यवाद दोस्तों।